गैस अगर आपका भी पंजाम नेशनल बेक अकाउंट है और आपको आपके बेक अकाउंट का ATM कार्ड मिल गया है अब आप चाहते हैं अपने इस ATM कार्ड का पिन जनरेट करना तो इसके लिए आपको सबसे पहले एक सिक डिजिट के OTP की जरुवत होगी सिक डिजिट का OTP जो कुछ सेकिंड के अंदर ही आपको यह OTP मिल जाता है अब अगर आपको अपलाई करने का बिल्कुल सही तरीका पता चल जाता है तो आप अपलाई कर सकते हैं चलो यार वीडियो को स्टार्ट करते हैं बट गईस आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ना आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए जल्दी हम हंट्रेट के सब्सक्राइबर कंप्लेट करने वाले हैं तो थोड़ा सा रिसा ले लीजिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए आप देखो यार सिक डिजिट का OTP green pin पाने के लिए और अपलाई कर सके हैं. तो आपको अपने फोन की स्क्रिन पre ले जाके. अगर अभी तक लाइक ना कियो हो तो लाइक कर लो. अब देखो मैं आपको अपने फोन की इसक्रीन पे लेकर आ चुका हूँ, ता कि आपको अच्छे से बता सबकूं आप देखो यहां पर ना आपको message का जो box मिलता है सबसे पहले आप इसी वे जाई message box में जाने के बाद यहां पर start chat का option आपको यहां पर मिल जाता है इस पर click कर देंगे जिसा आप इस पर click करेंगे ना तो अब आपको ने यहां पर mobile number लगाना है mobile number लगाना है जो bank का mobile number है यहां इस mobile number से ही आपको green pin OTP के लिए apply करना है इसी mobile number पर message भेज़ के किस तरीके से यहां पर नंबर आप लगाएंगे बानवे 640 बानवे 640 ठीक है यह bank का ही नंबर है आप इसको चाहें तो customer care के लिए भी यूज़ कर सकते हैं वैसे यह banking का ही नंबर है यानि पंजाम निश्टार बेक का ही नंबर है तो बानवे 640 बानवे 640 आप लगाएंगे यहां पर आपके सामने आ जाएगा text message लिखने का option आप text message में आपको लिखना है यहां पर dcpin बड़े capital letter में आप लिखेंगे dcpin आप लिख देंगे और उसके बाद आप देंगे यहां से space इसपेस देने के बाद अब आपको लगाने ही यहां पर card के number यहां जो आपके पास ATM card है ना उसके back side में ATM card के 16 digit number होते हैं ATM card के तो वो number आप लगाएंगे और यहां पर note कर देंगे वो number यहां पर लगाएंगे और इसको यहां से send कर देंगे तो हम यहां पर number लगा लेते हैं उसके बाद आपको send करके दिखाता हूँ अब देखो यह रहा हमारा ATM card अब इस ATM card के back side में जो number लगा लेते हैं अब देखो हमने यहां पर अपने ATM card के number लगा लिए है अब इसको send करने की बारी आ जाती है send करने के लिए अगर आपके phone के अंदर दो SIM पड़े हुए हैं तो यहां पर दोनों SIM से message करने का option आता है तो यहां पर message का option वो आप चूज कर लीजिए अब इसको message को यहां से आपको send कर देना है अपने उस mobile number से जो mobile number आपके bank account में link है यहां पर इसको send करने के बाद ना bank की तरफ से reply आए उसके बाद आपके सामने message आजएगा इस तरीके से जैसे कि dear customer number 58, 34, 17 is OTP for the setting the new debit card pin ठीक है इस तरीके से लिखा रहेगा और इसमें यहां पर इसकी details भी लिखी हुई होगी जैसे कि मैं यहां पर आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ यहां पर इसमें लिखा रहेगा this is valid for 72 hours यानि यह जो OTP है ना जो आपको मिला है green pin यह आपका 72 के बाद यह X पार हो जाएगा 22 घंटे के बाद आपको नए तरीके से apply करना पड़ेगा यानि इसी तरीके से आपको apply करना पड़ेगा फिर अगर आपको दुबारे से OTP मिल जाता है उसके बाद फिर आप generate कर पाएगे जब आपको यह OTP मिल जाता है ना तो आप इसके screenshot कर के रखेंगे तो आपको याद भी रहेगा या फिर आप इसको कहीं पर note भी कर सकते हैं जाएए अगर आपके असपास में कोई ATM मशीन है तो ATM मशीन में जाएगे और यह OTP लगाएगे आपके ATM काड का पिन generate हो जाएगा अगर आप online generate करना चाहते है तो इसके उपर हमने पिन मिल जाता है ठीक है उम्मीद करता हूँ कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी और इस वीडियो से आप समझ पाए होंगे किस तरीके से PNB बैक के निव ATM काड का पिन generate करने के लिए सिक डिजिट का OTP के से पराब्त होता है किस तरीके से उम्मीद करता हूँ यह वी